दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। पृथला विधानसभा क्षेत्र के अंदर एक बड़ा बदलाव हुआ है। बड़ा बदलाव यह हुआ है कि prithla vidhansabha क्षेत्र के निर्दलीय कैंडिडेट deepak dagar को अब आज़ाद समाज पार्टी और जननायक जनता पार्टी यानी कि इधर से चंद्रशेखर आज़ाद और इधर दुष्यंत चौटाला का समर्थन मिल गया है। prithla vidhansabha का मैं आपको बताता चलूं कि जब नामांकन होने के बाद और नामांकन वापसी के बाद जो सही स्थिति सामने आई वो कुछ इस प्रकार थी कि यहाँ पर कांग्रेस पार्टी से जो कैंडिडेट हैं चौधरी रघुवीर सिंह तेवतिया हैं, भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट पंडित टेकचंद शर्मा हैं, बहुजन समाज पार्टी और इनेलो का जो गठबंधन है उसके कैंडिडेट पंडित सुरेंद्र वशिष्ठ हैं, आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट कौशल ततारपुर हैं। यहाँ पर जो कैंडिडेट थे आज़ाद समाज पार्टी और जननायक जनता पार्टी के गठबंधन के, उनका नाम था गिरिराज जटोला। गिरिराज जटोला ने कल अपना समर्थन चुनाव से जो उनकी दावेदारी थी, मेरी उनसे टेलीफोनिक बात हुई थी, वापस ले ली थी और उन्होंने समर्थन दे दिया था यहाँ पर चौधरी रघुवीर सिंह तेवतिया को। ये तो पांच कैंडिडेट पार्टियों वाले थे और इसके अलावा जो और कैंडिडेट रहे आज़ाद, मैंने आपको बता ही दिया, deepak dagar और निर्दलीय कैंडिडेट यहाँ से निवर्तमान विधायक नैनपाल रावत भी हैं। और जो नया चुनावी समीकरण बना है उसके लिहाज से क्या prithla vidhansabha क्षेत्र की राजनीति में कौन से बदलाव आ सकते हैं। यहाँ पर जो मुख्य मुकाबला माना जा रहा है वो मुख्य मुकाबला कांग्रेस के रघुवीर सिंह तेवतिया और भारतीय जनता पार्टी के टेकचंद शर्मा के बीच बताया जा रहा है। चुनाव यहां पर जीता था पिछला निर्दलीय ने, नैनपाल रावत ने। नैनपाल रावत चुनाव मैदान में तो हैं, लेकिन उनकी कैंची किसके वोट काट रही है, क्योंकि नैनपाल रावत यहां पर जो विनिंग प्रोस्पेक्टस होता है उस पर तो दिखाई पड़ते नहीं। नैनपाल रावत इस चुनाव के अंदर जो पिछला चुनाव जीत गए थे सहानुभूति लहर पर या जो भी था जैसा भी था, इस चुनाव में वो दिखता नहीं। गिरिराज जटोला का नामांकन वापस हो गया। नामांकन तो वापस नहीं हुआ, उनकी दावेदारी वापस हो गई। गिरिराज जटोला जो खुद चुनाव लड़ रहे थे, उन्होंने खुद चुनाव लड़ने से मना कर दिया, उनका सहयोग समर्थन चला गया चौधरी रघुवीर सिंह तेवतिया को। सबसे बड़ी बात आ जाती है कि इससे चौधरी रघुवीर सिंह तेवतिया को कितना बेनिफिट होगा। और अब अगली बात आ जाती है deepak dagar की। deepak dagar को आज समर्थन दे दिया जेजेपी और एएसपी की तरफ से, मैंने अपने पहले वीडियो में आपको बताया भी था, उसके अंदर समर्थन दे दिया दुष्यंत चौटाला ने भी और चंद्रशेखर आज़ाद ने भी। अब इन दोनों का समर्थन मिलने के बाद क्या deepak dagar मजबूत होंगे?
इनका समर्थन मिलने के बाद क्या जो आज़ाद समाज पार्टी का जो वोटर है, खासकर दलित मतदाता, क्या दलित मतदाता जो अपनी पार्टी का, उनकी पार्टी के जो कैंडिडेट थे, जिस सिंबल पर चुनाव लड़ रहे थे, उनके वापस होने से क्या वो मतदाता या जो दुष्यंत चौटाला की सोच वाला मतदाता, युवा मतदाता हो सकता है, क्या वो वोटर deepak dagar के फेवर में आएगा? और एक बड़ी बात होगी कि जब ईवीएम पर जब मतदाता वोट डालने जाएंगे तो उनको जहां चंद्रशेखर आज़ाद की पार्टी का निशान भी दिखाई देगा, केतली भी दिखाई देगा, और फिर deepak dagar का बल्ला होगा और बल्ले का समर्थन क्योंकि ईवीएम में दिखाई नहीं पड़ेगा। जनता तक कितना संदेश अग्रेषित कर पाएंगे deepak dagar, जनता तक ये कितनी बात पहुंच पाएगी कि भाई चंद्रशेखर आज़ाद और वो साथ हैं, इन पार्टियों के कार्यकर्ता जनता के बीच कितना संदेश दे पाएंगे, इससे बात जाएगी। लेकिन राजनीतिक गलियारों में जो चर्चा है, जो चौपाल पर, हुक्के पर जो चर्चा शुरू हुई है, वो ये हुई है कि क्या इन दो पार्टियों के समर्थन के बाद deepak dagar कुछ और मजबूत हुए हैं, और अगर मजबूत हुए हैं तो कितना, चुनाव पर असर पड़ेगा तो कितना, क्या रघुवीर सिंह तेवतिया और टेकचंद शर्मा के बीच जो सीधी फाइट है, उस फाइट के बीच में deepak dagar कितने प्रभावी होंगे। अब एक इसके अंदर बड़ी बात एक और है दोस्तों कि जब गिरिराज जटोला ने अपना उम्मीदवारी, अपनी दावेदारी वापस ली, तो दावेदारी वापस लेने के बाद में वो पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की जो रैली थी, उस रैली के मंच पर पहुंचे थे और उस रैली के मंच पर उन्होंने अपना समर्थन दे दिया था चौधरी रघुवीर सिंह तेवतिया को। एक बड़ी बात ये आ जाएगी कि क्या आज़ाद समाज पार्टी के कार्यकर्ता ये मैसेज भी अग्रेषित कर पाएंगे कि भाई उनके कैंडिडेट को मैनेज कर लिया गया था या उनका कैंडिडेट मैनेज हो गया था, और उसका कितना असर होगा, क्योंकि चुनाव के अंदर ये सारी बातें बड़ी मायने रखती हैं। चुनाव के अंदर सबसे प्रमुख बात होती है हवा की, कि हवा किस तरफ की है, हवा कैसी बनाई जा रही है। जैसी हवा बनती है उसका वैसा ही गुब्बारा फूलता है, यानी कि उसका वैसा ही परिणाम आता है। प्रत्येक वीडियो पर आपके जो कमेंट्स होते हैं हम बताते हैं कि आपकी राय क्या है, इस पर भी ज़रूर बताएं कि prithla vidhansabha क्षेत्र के ताज़ा समीकरण क्या बनेंगे। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।